सवाल पूछा जा रहा है तो इसका भी एक जवाब बनता है सवाल यह ना कि देखिए आपने बिहार में एक आपके नितिश बाबू है नितिश बाबू इस सीम बने रहते हैं उन्होंने तो अमरित ही खेर चखा हुआ है अब तो 48-72 गंटे की बात है क्योंकि 26 नमंबर तक तो नई सरकार का गटन होने की आखिम समय है और आज हमारा 23 नमंबर है तो मेरा विचार है कि थोड़ा इंतजार का मज़ा लीजिए परन्तु आप आश्वस्त रहिए कि महायूती की सरकार शांदार तरीके से काम करेगी और बहुती सहज स्वाभाविक तरीके से सामंजद से पूर्ण डंग से हमारे सीम का चैन होगा अब किसी ने कुछ भी बोलाओ मैंने तो शिंदे जी का इस्टेक्मेंट कोट किया ना आप से संजे राउत के बयान पर भी मैं प्रतिक्रिया चाते हूँ उन्होंने का है कि महराष्ट के जंता की का यह हो ही नहीं सकता है फैसला संजे राउत ने सीरे तोर पर इस पूरे आँकणे पर सवाल उड़ा दिया है उन्होंने का है माहराश्ट्र की जंता ये फैसला ही नहीं दे सकती है संजर राउट जारखंड में क्या हुआ जारखंड के अंदर लोकसभा के चुनाओं में आपका पर्फॉमेंस जेनम से बहुत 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 था राज विदान सभा विदान सभा वी तो प्रब्लम होगे सूरेन का सोर होगे सूपर सोर सूपर सोर वैसे वैसे आशुतोष जी अभी जो संख्या दिखाई जा रही है पचास और अठाइस है तो यह राउट नहीं होता है दोसों बाइस और चववन क्या होता है सोच्वी जी और अभी शायद होता है जो की जेमें का पक्ष रखेंगे जाहिर तोर पर जेमेम कॉंग्रेस की सरकार के लिए एक बहुत बड़ा इंडिया गट बंदन के लिए जारकंड में जीत है तो वैसे ही जबरदस्ट जटका है ये महाराष्ट्र में अगर यही रुजायन नतीजों में तबदील होते है जारकंड में तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मतलब चप परफाल एक तालेस है क्लियर मैंडेक लेकिन महाराष्ट्र पर आते हुए देखिए आप लोग चुनाव आयोग पर कई सारे प्रश्ण हर बार उठाते हैं चुनाव आयोग आद संजराओ कहरें कि अब अडानी ने जिता दिया है महाराष्ट्र में आयोती को चल EVM का नाम नहीं लिया सिधा अडानी पर आगए इसका क्या अर्थ है और चुनाव आयोग ने अगर असल चुनाव चिन दिया शिविसेना को एंसीपी को तो वो भी कहीं न कहीं इस मैंडेट में रिफ्लेक्ट हो रहा है विधान सभा के चुनाओं सुप्रिया जी अभी बज कोई संशय नहीं कि महराश्ट ने हमें निराश किया है महराश में आशा के विफरीत परिणाम है महराश में हमें इससे बहुत बहतर करने की उम्मीद थी ये बड़ी अच्छी बात कही है जारखंड वहीं पर हमारे लिए बहुत उत्सावर्धक रहा है हमारी सरकार रिपीच होने जा रही है और जारखंड में जारखंड ने जिस तरह की politics वहाँ पे करने की कोशिश करी गई ED से जेल में डालना डिव जेव बेटी तक कोई बात कर देना प्रधान मंतरी को उसको reject किया है मजा नहीं आ रहा है सुधान्चु जी जो महाविकास अगाडी है उसकी तरफ से जब शुरुआत में मुख्यमंतरी का चेहरा पूछा जाता था जो तुमास पश्ट कहा गया जो सबसे बड़ी पार्टी उसका मुख्यमंतरी होगा आप लोगों की तरफ से ये फॉर्मिला नहीं दिया गया था और इसलिए शायद आप परिशानी होगी जिस पार्टी का मुख्यमंतरी है वो छोड़ने को तैयार क्यों होगा जो आपने कहा मैं उसमें थोड़ा सा करेक्शन कर दूँ ये जो फार्मूला दिया गया वो शरत पवाद जी के द्वारा दिया गया था मगर तब दिया गया जब उधर ठाकरे जी ने कहा था कि उन्हें सीम प्रोजेक्ट किया जाए तो उसकी प्रतिक्रिया में कहा गया था नहीं जिसकी सीटे जादा आएंगी वो होगा यानि वहाँ शुरू से ही इस विशे को लेके खीचा तानी थी जो आपने दावेदारी की बात कही आश्वस रही है हमारी साजेदारी इतनी मजबूत है कि किसी भी प्रकार की दावेदारी उसके अंदर किसी भी प्रकार की समस्या नहीं उत्पन करने वाली है जो हमारे तीनों पार्टियों का शीष नेस्ट तो बैट के सामंजस ते निंडे लेगा कि हमारी साज़ेदारी सामंजत से पूर्ण है और इसमें किसी प्रकार की कोई समस्या आने वाली नहीं आए और एक और मैं कारण बता दूँ बोल बोल देखे हमारा जो कोलिशन था उसके अंदर एक आइडिलोजिकल एंगिल भी था शिवसेना के साथ अगर बेखे जब हमारा शिवसेना पूरी शिवसेना के साथ था अब शिवसेना जब उधर गई तो तीनों पार्टियों में एक समस्या है कि उनके कारिकरता मुझे लगता है जमीन पे नहीं एक हो पाए चूंकि नेता तो एक हो गए वेक्तिकत स्वार्थ में पर मुझे लगता है कि जब महराष्ट की सत्ता की बात आई तो वो नहीं एक हो पाए और लोकसबा में थोड़ा भ्रम का बातावरण भी था और यह भी मैं मान सकता हूं कि हमारे में काफी पानी बह चुका है तो इसलिए अब मुझे लगता है कि अब वास्विक इस्तिती लोगों को समझ में आ रही है जिसे एक कहवत होती है कि काट की हंडी बार बार नहीं चड़ती तो संभवता अब हर्याना के बाद इन चुनाव परिणामों से ऐसा ही कुछ प्रती सबसे पहले तो जो सुधानशु जी ने भी बाते कहीं मैं उस पर थोड़ी सी टिपड़ी करना चाते हो सुधानशु जी कहते कहते कह गए महराश्च पर तो बहुत बोल गया जारखन में क्या हुआ सुधानशु जी आपको तो एक अपना अध्यक्ष भी इंपोर्ट करना पड़ गया वह अध्यक्ष जो कहता था मोदी जी तो हिंदुस्तान को पाकिस्तान बना देंगे बाबलाल मरांडी जी और असलियत ये भी है कि आपके खेमे में इतनी लड़ाई थी प्रधान मंत्री ने वहां जाकर बेटी तक का इन्वोक कर दिया था मंगल सुत मुझ्रे की बात करते करतें वहां पर बेटी की भी बात कर दी थी अरे बाब रे यह तो धोति खोल रहा है तो जार्खंड में क्या हुआ तो देखे जो जीता वही सिकंदर वाले है करेma अगर हिसाब से चलिगा तो महारा श्री की बात करेंगे लेकिन असलियत यह है कि जो स्लोगन इ में मुझे कुछ नहीं कहने है जहां तक संजे राउज जी की टिपड़ी की बात है बहुत सारी ऐसी बाती आएंगी बहुत सारी ऐसे विचार आएंगे और मुझे ऐसा लगता है हिंदुस्तान का डेमोक्रसी परिपत्व है और इन चीजों पर चर्चा होनी चाहिए